नमस्कार, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 5 नवंबर के प्रमुख समाचारों पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का डेली क्विज। आज के प्रश्नों पर चर्चा करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना आप सभी के लिए है। आप सभी को ध्यान में रखना है कि IAS 2023 के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए हमारे द्वारा आप सभी के लिए मुफ्त अखिल भारतीय प्रारंभिक मॉक टेस्ट का आयोजन किया जा रहा है और यह मॉक टेस्ट 6 नवंबर को शुरू किया जाएगा। आपको टाइमिंग याद रखना है, टाइमिंग है साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह। आप सभी को यह भी ध्यान में रखना है कि यह मॉक टेस्ट अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में आयोजित किया जाएगा। इसके साथ साथ आप इस टेस्ट को ऑनलाइन माध्यम से और हमारे ऑफलाइन सेंटर में भी दे सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट को ऑनलाइन देना चाहते हैं तो आप सभी को अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और अगर आप इस मॉक टेस्ट को हमारे ऑफलाइन सेंटर में देना चाहते हैं तो आप सभी को एक फॉर्म फिल करना होगा, जिसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आप उसका उपयोग कर अपना रजिस्ट्रेशन और उस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो आप सभी इन बातों को ध्यान रखेंगे जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आइए अब आज के प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, भारत निम्नलिखित में से किस कन्वेंशन का सदस्य है? और यहाँ पर आपको तीन पॉइंट दिए गए हैं। पहला पॉइंट है बर्न कन्वेंशन। आपको ध्यान में रखना है कि भारत इस कन्वेंशन का सदस्य 1928 से ही रहा है और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला पॉइंट सही है, यानी कि भारत जो है बर्न कन्वेंशन का सदस्य है। यहाँ पर जो दूसरा पॉइंट है उसमें दिया हुआ है यूनिवर्सल कॉपीराइट कन्वेंशन। आपको यह भी ध्यान में रखना है कि भारत इसका भी सदस्य देश है। यहाँ पर जो तीसरा पॉइंट है उसमें लिखा हुआ है पौधों की नई किस्मों के संरक्षण के लिए संघ, जिसे हम शॉर्ट में यूपीओवी कहते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है कि भारत इसका जो है सदस्य नहीं है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पहला और दूसरा पॉइंट सही है, यानी कि भारत बर्न कन्वेंशन और यूनिवर्सल कॉपीराइट कन्वेंशन का सदस्य देश है। तो ध्यान रखिएगा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जिसका शीर्षक है PIL in high court seeks no to translate Gandhi ji disciple book. और इसी को आधार बना करके ये क्वेश्चन आपके सामने रखा गया था। आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं, जो कि प्रीवियस न्यूज पर ही आधारित है। यहां पर क्वेश्चन नंबर टू है, कॉपीराइट अधिनियम के तहत निम्नलिखित में से कौन से उल्लंघन के अपवाद यानी कि एक्सेप्शन टू इन्फ्रिंजमेंट हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और यहां पर आपको तीन कथन दिए गए हैं। यहां पर पहला कथन है, एक प्रकाशित रचना से युक्तियुक्त उद्धरणों को सार्वजनिक रूप से पढ़ना या प्रवचन। तो यहां पर बात की जा रही है कॉपीराइट अधिनियम की, और आप सभी को ध्यान में रखना है कि जो हमारा कॉपीराइट अधिनियम 1957 है उसकी धारा 52 के तहत कॉपीराइट के उल्लंघन के कुछ अपवाद दिए गए हैं। यानी कि धारा 52 के तहत जो यहां पर बातें लिखी गई हैं, अगर आप वैसा करते हैं तो इसे कॉपीराइट का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। जैसे यहां पर कथन एक है जिसमें यह कहा गया है कि एक प्रकाशित रचना से युक्तियुक्त उद्धरणों को सार्वजनिक रूप से पढ़ना या प्रवचन, यह जो है कॉपीराइट अधिनियम के तहत उल्लंघन के अपवाद की श्रेणी में आता है। तो आपको यह ध्यान में रखना है। यानी कि यहां पर जो पहला कथन है वह एक्सेप्शन टू इन्फ्रिंजमेंट का हिस्सा है। उसी तरीके से यहां पर जो दूसरा कथन उसमें कहा गया है न्यायिक कार्यवाही के उद्देश्य से किसी भी कृति की प्रतिलिपि बनाना, तो यहां पर ऐसा कोई करता है तो वो भी जो है कॉपीराइट अधिनियम का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। यानी कि यहां पर दूसरा कथन है वो भी सही है। और यहां पर तीसरा कथन है किसी भी प्रिंट मीडिया में वर्तमान घटनाओं की रिपोर्टिंग। आपको ध्यान में रखना है कि अगर प्रिंट मीडिया के द्वारा या फिर डिजिटल मीडिया के द्वारा अगर समसामयिक घटनाओं या फिर समसामयिक मामलों की रिपोर्टिंग की जाती है और वहां पर किसी व्याख्यान का उपयोग किया जाता है तो इसे जो है कॉपीराइट का उल्लंघन नहीं माना जाता। यानी कि यहां पर तीसरा कथन भी सही है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। यहां पर तीनों के तीनों कथन सही हैं, यानी कि कॉपीराइट अधिनियम के तहत एक्सेप्शन टू इन्फ्रिंजमेंट का हिस्सा है, यानी कि इसके उल्लंघन के अपवाद में शामिल हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसको आप लोग जरूर रिवाइज करेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर थ्री पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है पोलावरम परियोजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। और यहां पर आपको दो कथन दिए गए हैं। यहां पर पहला कथन है यह गोदावरी नदी पर एक निर्माणाधीन बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना है। तो यहां पर यह कथन पूरी तरीके से सही है। आप सभी जानते हैं कि जो पोलावरम परियोजना है वह आंध्र प्रदेश में गोदावरी नदी पर बनाई जाने वाली एक बहुउद्देशीय राष्ट्रीय सिंचाई परियोजना है, यानी कि यहां पर जो पहला कथन है वो पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है इस परियोजना को केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा दिया गया है। तो मैंने आपको अभी भी कहा कि यह जो परियोजना है वह एक बहुउद्देशीय राष्ट्रीय सिंचाई परियोजना है, यानी कि यहां पर जो दूसरा कथन है वो भी सही है और इसीलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। यहां पर दोनों के दोनों कथन सही हैं। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है जिसका शीर्षक है Andhra Pradesh and Telangana to survey Polavaram back water effect. और इसी न्यूज को आधार बना करके यह क्वेश्चन आपके सामने रखा गया था।
आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारतीय रिजर्व बैंक के विदेशी मुद्रा परिसंपत्तियों यानी कि एफसीए में निम्नलिखित में से कौन शामिल हैं? और यहां पर आपको तीन कथन दिए गए हैं। यहां पर पहला कथन है, केंद्रीय बैंकों, अंतर्राष्ट्रीय निपटान बैंक यानी कि बीआईएस और विदेशों में वाणिज्यिक बैंकों के पास मौजूदा जमा। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं भारतीय रिजर्व बैंक की विदेशी मुद्रा परिसंपत्तियों के बारे में। आपको ध्यान में रखना है कि जब हम विदेशी मुद्रा भंडार की बात करते हैं तो उसमें शामिल होता है विदेशी मुद्रा परिसंपत्तियां, जिसमें जो है केंद्रीय बैंक, अंतर्राष्ट्रीय निपटान बैंक और विदेशों में वाणिज्यिक बैंकों के पास जो मौजूदा जमा है वो शामिल होता है। यानी कि यहां पर जो पहला कथन है वह विदेशी मुद्रा परिसंपत्तियों में शामिल होता है, यानी कि सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है विदेशी टी बिल और प्रतिभूतियों में निवेश। तो यहां पर यह कथन भी सही है। आप देख सकते हैं कि जो विदेशी मुद्रा भंडार है उसमें foreign T bill and security भी शामिल हैं, यानी कि यहां पर जो दूसरा कथन है वो भी सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है आईएमएफ द्वारा विशेष आहरण अधिकार यानी कि एसडीआर। आप देख सकते हैं कि जो चार नाम मैंने आपको यहां पर दिए हैं उसमें विदेशी मुद्रा परिसंपत्तियां, स्वर्ण भंडार, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के साथ रिजर्व ट्रेंच और जो आखिरी में नाम दिया गया है वो क्या है, विशेष आहरण अधिकार यानी कि एसडीआर। यानी कि इन चारों से मिलकर के भारत का विदेशी मुद्रा भंडार बनता है। और इसके आधार पर देखा जाए तो यहाँ पर तीसरा कथन भी सही है, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ये सारे भारत के विदेशी मुद्रा परिसंपत्तियों में शामिल होते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बार बार एग्जाम में पूछा भी जाता है ऐसे क्वेश्चन। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द इंडियन एक्सप्रेस में आया है जिसका शीर्षक है फॉरेक्स जब जंप बाय 6.5 बिलियन। आइए अब एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे चर्चा कर लेते हैं और ये क्वेश्चन 2022 में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर फाइव है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और यहां पर आपको तीन कथन दिए गए थे और आपसे पूछा गया था उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। यहां पर पहला कथन है, यूएन महासभा गैर सदस्य राज्यों को प्रेक्षक स्थिति प्रदान कर सकती है। तो यहां पर यह कथन पूरी तरीके से सही है। आपको ध्यान में रखना है कि संयुक्त राष्ट्र की जो महासभा है वह गैर सदस्य राज्यों, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों और अन्य संस्थानों को अस्थायी पर्यवेक्षक का दर्जा दे सकती है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर पहला कथन पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, अंतः सरकारी संगठन यूएन महासभा में प्रेक्षक स्थिति पाने का प्रयास कर सकते हैं। तो यहां पर यह कथन भी पूरी तरीके से सही है। जैसा कि मैंने आपको यहां पर जो फर्स्ट पॉइंट उसमें बताया कि जो संयुक्त राष्ट्र की महासभा है वह गैर सदस्य राज्यों, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों और अन्य संस्थानों को अस्थायी पर्यवेक्षक का दर्जा दे सकती है। यानी कि अगर कोई अंतर सरकारी संगठन यूएन महासभा का प्रेक्षक स्थिति पाने का प्रयास करना चाहता है तो वह कर सकता है। यानी कि यहां पर दूसरा कथन भी सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है यूएन महासभा में अस्थायी प्रेक्षक यूएन मुख्यालय में मिशन बनाए रख सकते हैं। आपको ध्यान में रखना है कि महासभा के द्वारा जिसे भी अस्थायी पर्यवेक्षक का दर्जा दिया जाता है वह महासभा के सत्रों और कामकाज में भाग ले सकते हैं और इसके साथ-साथ संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में मिशन बनाए रख सकते हैं। यानी कि यहां पर तीसरा कथन भी सही है और इसीलिए क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। यहां पर तीनों के तीनों कथन सही हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसको आप लोग जरूर रिवाइज करेंगे। आइए अब आज के तथ्य के ऊपर चर्चा कर लेते हैं और आज हम चर्चा करने वाले हैं राज्यपाल को हटाने की प्रक्रिया को लेकर के। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज द इंडियन एक्सप्रेस में आया है। अगर हम राज्यपाल की बात करें तो आप सभी जानते होंगे कि हमारे संविधान के अनुच्छेद 155 और 156 के अनुसार किसी भी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और उसका जो कार्यकाल वैसे तो पांच वर्षों का होता है, लेकिन इन पांच वर्षों के भीतर अगर राष्ट्रपति चाहें तो राज्यपाल को उसके पद से हटा सकते हैं। यानी कि राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद प्रति यानी कि प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट पर पद धारण करता है। इसका मतलब यह होता है कि राष्ट्रपति जब चाहें राज्यपाल को उसके पद से हटा सकते हैं। आप सभी को यह भी ध्यान में रखना है कि जो राष्ट्रपति हैं वह मंत्रिमंडल के सलाह पर ही कार्य करते हैं, यानी कि अगर केंद्र सरकार चाहे तो वह राष्ट्रपति को किसी भी राज्य के राज्यपाल को हटाने का सलाह दे सकता है, जिसके आधार पर प्रेसिडेंट उस राज्यपाल को हटा सकते हैं। इससे जुड़े हुए जो दो केसेस हैं उसको आपको ध्यान में रखना है। जो पहला केस है वो है सूर्य नारायण चौधरी बनाम भारत संघ का मामला, जो कि 1981 का है। और इस केस में राजस्थान उच्च न्यायालय ने यह माना था कि राष्ट्रपति जब चाहें तब किसी भी राज्य के राज्यपाल को मंत्रिमंडल की सलाह पर उसके पद से हटा सकते हैं और उनके द्वारा अगर ऐसा किया जाता है तो यह जो है न्यायोचित नहीं है, यानी कि इसके खिलाफ आप कोर्ट में अपील नहीं कर सकते। इसका मतलब यह भी है कि संविधान के द्वारा राज्यपाल को उनके कार्यकाल को सुरक्षित नहीं किया गया है। इस तरीके से जो बीपी सिंघल बनाम भारत संघ का जो मामला है, जो कि 2010 का मामला है, जो काफी इंपॉर्टेंट मामला है, उसमें सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें कही गई थी। यहां पर भी सुप्रीम कोर्ट ने यह जरूर माना था कि राष्ट्रपति के पास राज्यपाल को बिना कोई कारण बताए और बिना सुनवाई का अवसर दिए किसी भी समय हटाने की शक्ति है। लेकिन यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि राष्ट्रपति के द्वारा इस शक्ति का प्रयोग मनमाने तरीके से या फिर अनुचित तरीके से नहीं किया जा सकता। यानी कि यहां पर सुप्रीम कोर्ट का यह कहना था कि राज्यपालों को हटाने की जो शक्ति है उसका प्रयोग दुर्लभ और असाधारण परिस्थितियों में ही करना चाहिए और वैध कारणों के आधार पर ही करना चाहिए, ना कि मनमाने तरीके से। तो यहां पर जो दो केसेस हैं उनको आप लोग जरूर ध्यान में रखेंगे। तो आशा करता हूं कि आप सभी को आज का ये डेली क्विज पसंद आया होगा। सारे क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, उनको आप लोग जरूर रिवाइज करेंगे। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप जरूर इसको लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं डेली क्विज के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।